मैं सबसे पहले आपसे ये जानना चाहती हूँ कि आपके अकॉर्डिंगली कोई भी जो नया व्यक्ति वेदांत सीखना चाहता है उसके लिए सबसे इजी टू अंडरस्टैंड कौन सी लिस्ट ऑफ वेदांत उपनिषद आपके हिसाब से हो सकते हैं?
जितने भी उपनिषद्स हैं या जितने भी वेद हैं, जैसे मैं आपको कहूं कि सिर्फ एक आपको पढ़ना चाहिए, वो है अथर्ववेद।
हम्म।
और अथर्ववेद में से भी अगर मैं कहूं कि कौन से ऐसे वर्सेस हैं जिसको आपको बारीकी से स्टडी करना है, that is Mandukya Upanishad. वो सबसे छोटा उपनिषद है, लेकिन सबसे ज्यादा पावरफुल है।
या सबसे छोटा, क्रक्स ऑफ द मैटर जो है वो उसमें काफी मतलब अंडरस्टैंडिंग है उसमें, है ना?
राइट। तो अगर आप वो समझ गए तो बहुत सारे ऐसे भी मंत्र होंगे वेदों के जिनको आप बड़े आसानी से रूल्ड आउट कर सकते हो, जिनको आप बड़े आसानी से ये कह सकते हो कि ये जो इंटरप्रेटर है जिसने भी इसको इंटरप्रेट किया है अपने तरीके से, फिर चाहे हिंदी में किया है, चाहे इंग्लिश में किया है, चाहे किसी भी लैंग्वेज में किया है, बड़े आसानी से देख लोगे कि अच्छा यहाँ पर मिलावट हुई पड़ी है, क्योंकि it is not in line with the Mandukya Upanishad.
हम्म। hmm hmm. जी जी।
जो Mandukya Upanishad में कहा गया है, अगर उसको आपने बारीकी से समझ लिया है और उसको साउंड ऑफ साइलेंस से अच्छे से रिलेट कर लिया है, एंड साउंड ऑफ साइलेंस को एक्सपीरियंस करके आपने ये भी देख लिया है कि जो बात कही जा रही है वो इसके बारे में है, एंड अगर यही आत्मा है तो the concept of rebirth is not possible there, क्योंकि कहीं कोई सेपरेशन है ही नहीं।
जी। hmm. <laughs> ट्रू, ट्रू।
ये चीजें हमको बारीकी से समझ आने लग जाती हैं जब हम इसको समझ लेते हैं।
नहीं तो मतलब आ, आपके कहने का मतलब कि ठीक है, अ, हम लोग वेदांता पढ़ते हैं, बट हम इसको अ, एक कॉन्सेप्ट है, ये एक कॉन्सेप्ट है या फिर रियलिटी समझाने की कोशिश की गई है? What do you think according to you?
It's not important what I think, what is important is कि ये वेदांता है क्या।
Hmm, hmm.
Vedanta is the essence of all Vedas. आप कह सकते हो वेद मतलब क्या? Knowledge.
Hmm.
Knowledge is not your knowledge और my knowledge. Knowledge is not Indian knowledge और European knowledge for that matter.
hmm.
Knowledge is knowledge.
hmm, Ji.
Knowledge मतलब क्या? वो ज्ञान जो इंसान के लिए बेनिफिशियल है। अब ज्ञान दो तरीके का है, एक है जिसको हम साइंस बोलते हैं, जिससे कि हम दुनिया में रह करके कुछ कर सकते हैं, प्रॉस्पर कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, इन्वेंशंस कर सकते हैं।
हम्म।
वेद मतलब क्या? नॉलेज। जैसे आयुर्वेद,
ओ-, ओके।
आयुर्वेद का मतलब क्या हुआ कि related to Ayush, Ayush in the sense के गुड हेल्थ, हेल्थ से रिलेटेड जो नॉलेज है।
हम्म।
ऐसे ही वेदों के अलग-अलग एस्पेक्ट्स हैं रिगार्डिंग अलग-अलग फील्ड्स। उसमें जो Supreme Knowledge है वेदों में, जो वेदांत जिसको बोलते हैं, दैट इज आत्मज्ञान।
हम्म। Okay.
Now what is आत्मज्ञान? Knowledge about the self. इससे ऊपर कोई नॉलेज नहीं है।
सेल्फ, हम्म।
तो यहां पर किसी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है।
हम्म।
This is not a concept, this is the reality which was seen as it is and which can be verified by anybody and everybody, no matter who that person is.
hmm. hmm.
हजारों साल पहले जो लिखा गया है Vedas में या उपनिषद्स में, उसको हम आज भी बड़े आराम से वेरीफाई कर सकते हैं, अगर कोई वेरीफाई करने वाला हो तो। उसी को साइंस कहेंगे ना। तो it is the science of the self. और जो हमारी एक्सटर्नल साइंस है वो कभी भी वहां तक नहीं पहुंच सकती। क्यों? क्योंकि it is always observing, so there is always an observed, जिसके ऊपर सारा ध्यान है।
true. हम्म। हम्म, हम्म।
Observing through an instrument, observing through the eyes, observing through the senses, या फिर इन सेंसेस को हम और डेवलप कर देते हैं जिसमें हम बोलते हैं कि और इंस्ट्रूमेंट्स हमने ऐड कर दिया, उसके थ्रू हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। But science is always about the observed phenomena, not the observer for that matter.
हाँ जी। Hmm, hmm, hmm.
तो ये जो वेदांता है जिसको बोलते हैं हाईएस्ट नॉलेज, जिसको जानने के बाद में और कुछ जानना बाकी नहीं रह जाता है, that is knowledge of the self.
Yes.
जिसने खुद को जान लिया उसने सब कुछ जान लिया। तो ये कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है, ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ये रियलिटी है और जो है सो एज इट इज है। बट इसको समझने के लिए नाउ कम्स द क्वेश्चन कि इसको कैसे समझा जाए। पॉइंट ये नहीं है कि जो Mandukya Upanishad में कहा गया है वो सही है या नहीं है।
हम्म, हम्म।
पॉइंट ये है कि हम कैसे समझें कि वो जो बात कही गई है उसको कैसे समझें, कैसे उसको वेरीफाई करें, या हमको कैसा माइंड चाहिए उस बात को समझने के लिए।
हम्म।
क्योंकि जिन ऋषि मुनियों ने वो बात कही है उनकी अंडरस्टैंडिंग एक लेवल पर थी जिसके बेस पर उन्होंने वो बात कही है। तो अब कैसे समझा जाए? उसको समझने का सिर्फ एक तरीका है जो आज के टाइम में ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, वो है you need to be free from raag and dvesh.
hmm, hmm.
That means you need to be free from craving and aversion. कि आपके माइंड में बहुत ही कम थॉट्स हों किसी भी तरह के, तब जो रियलिटी जैसी होगी वैसी आपको दिख जाएगी। But if you are full of cravings and aversions and fears and greed and so called attachments, this is mine, this is not mine, ये जो मेरा है ये चला गया तो क्या होगा, ये क्या होगा, वो क्या होगा, डेथ, ये वो। अगर कभी आप बारीकी से अपने माइंड को ऑब्जर्व करेंगे तो आप देख लेंगे कि इसमें कभी ना कभी कोई ना कोई थॉट चलते ही रहते हैं और उसकी जो जड़ होती है दैट इज राग एंड द्वेष।
हम्म। हाँ जी।
या तो आपको किसी ना किसी पर्सन से या किसी चीज से नफरत होती है, उससे रिलेटेड थॉट चलते रहते हैं माइंड में, या कोई बहुत ज्यादा पसंद होता है या आप चाहते हो अंदर से, वो थॉट चलते रहते हैं।
ट्रू।
तो एक्चुअल में खाली नहीं होता है, राइट।
हाँ जी, मतलब खाली नहीं होता कभी यहाँ पर। <laughs> कुछ ना कुछ है। <laughs> कुछ ना कुछ।
तो अब कौन एलिजिबल है Mandukya Upanishad को समझने के लिए? That is a big question.
हाँ जी, या या that's that's my
वो अगर आप अथर्व वेद को स्टडी करेंगे तो वहां पे स्टेप बाय स्टेप बताया गया है कि बेसिकली क्या स्टेप्स हैं जिसके बाद में जाकर के एक पर्सन एलिजिबल होता है उसको स्टडी करने के लिए। अगर शॉर्ट में आपको बताऊं तो वो स्टेप्स ये है कि जब आपको समझ आ चुका है कि इस दुनिया में जो भी करने लायक है वो सब मैंने कर लिया है, कुछ नहीं बचा है करने के लिए, in terms of success, in terms of achievement, in terms of experiences, in terms of anything.
okay.
जब आपको समझ आ गया है कि अब और कुछ नहीं है, that is more like a repetition कि एक साइकिल में मैं गोल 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 घूम रहा हूं, कि अब इसके बियॉन्ड और कुछ नहीं है जो इस दुनिया में किया जा सकता है, तो उसको बोलते हैं वैराग्य।
हम्म।
कि अब आपको इस दुनिया में कर तो रहे हो अपने जो भी काम है करने वाले, जो भी आपकी ड्यूटीज है उसको परफॉर्म कर रहे हो, बट आपको समझ आ गया है कि उसका अपने आप में कोई मीनिंग नहीं है, अब उसमें आपका एक्चुअल में कोई इंटरेस्ट नहीं है, you are just doing it for the heck of doing it, कि ठीक है करना है तो आई एम डूइंग इट।
हम्म। हम्म, हम्म।
और जब आपके अंदर से क्वेश्चन उठता है कि is there something more to life, क्या कुछ और भी है या यही सब है कि खाना पीना निकालना फिर मर जाना चले जाना ये वो व्हाटएवर, कुछ और भी है।
hmm. हम्म। हम्म। हम्म।
And when you are so curious and you are free from all those desires and fears and aversions and all those things, तब आप एलिजिबल हो जाते हो ये स्टडी करने के लिए। फिर जब आप बैठ के इसको स्टडी करोगे और साइलेंस में आराम से कई कई घंटों तक बैठ करके आराम से ऑब्जर्व करोगे, क्योंकि कोई थॉट ही नहीं होगा इस दुनिया से रिलेटेड, क्योंकि इस दुनिया में इंटरेस्ट ही नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आप समझ गए कब नहीं है इंटरेस्ट? जब कर रहे हो कोई काम तब तो है।
हाँ जी।
फॉर एग्जाम्पल अपने बच्चों का ध्यान रख रहे हैं तो उस वक्त तो इंटरेस्ट है, पूरे अच्छे से ध्यान रख रहे हैं, बट रख लिया ध्यान, अब वो बच्चे बिजी हैं अपना कोई क्लासेस में या खेल रहे हैं कुछ है, अब आप अकेले हैं, राइट, आपके हस्बैंड अपना अलग बिजी हैं, तो अब क्या करेंगे?
हम्म। हम्म।
अब आप अकेले में बैठे हैं,
अब अपने, अपने को जानिए।
देख रहे हैं कि क्या कहा जा रहा है, सब कुछ जो कहा जा रहा है वो आपके बारे में कहा जा रहा है, आपसे आपके बारे में कहा जा रहा है वहां पर।
हम्म। अपने से बात कर रहे हैं। हम्म। हम्म।
नाउ यू विल सी कि भाई क्या कहा जा रहा है, किस स्टैंड पॉइंट से कहा जा रहा है। Let me see that, let me verify it कि बात सही है या एक कॉन्सेप्ट है या किसी की इमेजिनेशन है। Let me find it out. क्या कहा जा रहा है? ना अंतः प्रज्ञम, ना बहिष्प्रज्ञम, ना उभयतः प्रज्ञम, ना प्रज्ञान घनम, ना प्रज्ञम, ना प्रज्ञम, ये क्या है? व्हाट डज इट मीन? हर चीज को मना कर दिया गया है। शांतम शिवम अद्वैतम चतुर्थम मन्यन्ते, इसका मतलब क्या है? ये क्या है? किस लेवल की बात करी जा रही है?
तो फिर एक एक करके, right, उसके लिए you have to be free from everything related to this world.
तो उसके लिए you have to sit to with yourself and find out.
कब फ्री हो सकते हो? जब इंटेलिजेंटली आपने अपने फाइनेंसेस को प्लान कर दिया है, अपनी हेल्थ को एक मॉडरेट लेवल पे ले आए हैं, ना एक्सट्रीम में हेल्थ के लिए आप पागल हैं, ना हेल्थ को बिल्कुल ही नेग्लेक्ट कर रहे हैं, ना पैसे के पीछे बिल्कुल ही पागल हैं, ना पैसे को नेग्लेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि अगर पैसे को नेग्लेक्ट कर रहे हैं तो सड़क पे जाकर के हम भीख मांगने लग जाएंगे, राइट।
हुँ।
तो फिर तो ध्यान पैसे पे ही आ गया ना।
<chuckles> जी।
बेसिकली एक भिखारी में जो सड़क के साइड में बैठा हुआ भीख मांग रहा है पैसे के लिए, और एक बिलियनियर में कोई फर्क नहीं है, दोनों ही पैसे के पीछे पागल है, दोनों ही इसके लिए एलिजिबल नहीं है, राइट, इस तरह की नॉलेज के लिए।
हाँ। <laughs> जी, जी।
या कोई इंसान जो हेल्थ के पीछे पागल है, हेल्थ मतलब बाहर से दिखने वाली हेल्थ जो इंस्टाग्राम पे हम देखते हैं, कोई है जो उसके पीछे पागल है, अपने एप्स के पीछे पागल है, उसके पीछे पागल है।
हाँ। <chuckles> जी। <chuckles>
कोई है जो बिल्कुल ही हेल्थ के ऊपर ध्यान नहीं दे रहा है, खाए चले जा रहा है, पिए चले जा रहा है और नशे में है, दोनों ही एलिजिबल नहीं है। कोई है जो बहुत ही ज्यादा इंडल्ज हो गया अपनी फैमिली लाइफ में, अपनी रिलेशनशिप्स में, वो भी एलिजिबल नहीं है। कोई है जो रिलेशनशिप्स को बिल्कुल ही इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा है, वो भी एलिजिबल नहीं है। तो एलिजिबल कौन है? जो बीच के एक रास्ते में है, जो के बीच में है, मिडिल पाथ पे है।
मिडल मिडल पाथ। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
अब क्या है, वहां पे उसने इन दोनों चीजों को बैलेंस कर दिया है, ना तो एक्सट्रीम में कुछ कर रहा है ना छोड़ रहा है। अब वो बीच में आराम से बैठ करके जब भी उसको फ्री टाइम मिलेगा, दिन में दो घंटे चार घंटे, वो बैठ करके आराम से कंटेम्पलेट कर सकता है, देख सकता है। I am not saying सोच रहा है वो, I am saying देख रहा है उस सच को, एक्सपीरियंशियली देख रहा है एक एक बात को।
हुँ, हुँ, हुँ।
हाँ,
I think अ, उसमें आपका साउंड ऑफ साइलेंस वाला जो मेडिटेशन है, I think that's pretty helpful, very helpful.
उसके बिना तो वो हो ही नहीं सकता। साउंड ऑफ साइलेंस के बिना Vedas को और उपनिषद को समझने का मतलब है हवा में तीर चलाना, वो भी अंधेरे में, कुछ समझ नहीं आएगा क्या बात हो रही है।
हुँ। <chuckles> जी, बिल्कुल। <chuckles>
तो दो अलग-अलग चीजें हैं, एक है experience of the sound of silence, एक है अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सेल्फ। ये दोनों साथ-साथ चलती है।
चलो, हुँ।
मतलब बिल्कुल साइकिल, जैसे एक बाईसाइकिल है उसके दो व्हील्स हैं, तो ये दोनों व्हील्स इंपॉर्टेंट है।
हुँ। हुँ, दो हुँ।
बहुत लोग हैं उनको एक्सपीरियंस तो है साउंड ऑफ साइलेंस का, बट उसको भी इमेजिन करते रहते हैं।
हुँ।
दे इमेजिन कि ये एक पाथ है जिसपे चल करके एक दिन एक दरवाजा खुलेगा, फिर हम अंदर घुसेंगे, अंदर वहां पर एक स्वर्ग होगा, वहां पे कोई बैठा होगा, ये होगा वो होगा, नर्क होगा, ये वो व्हाटएवर।
<chuckles>
वो इमेजिनेशंस की दुनिया में है। दूसरा एक्सट्रीम उन लोगों का है जो Vedas में, उपनिषद में जो कहा गया है उसको रटते चले जा रहे हैं, सिर्फ नॉलेज, ज्ञान।
हुँ।
तो एक है ज्ञान, एक है बोध। ज्ञान मतलब क्या? नॉलेज। एक है एक्सपीरियंस। दोनों जरूरी है ना।
हुँ। हुँ, बिल्कुल।
जैसे मैं आपको किसी ऐसी चीज के बारे में बताता चला जाऊं जिसका आपको एक्सपीरियंस ही नहीं है, आप कहोगे क्या बोल रहे हो।
हुँ, हुँ। <chuckles>
अब एक्सपीरियंस तो है बट उसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, तब भी आप कहोगे हाँ नहीं अच्छा तो है बट I don't know कि क्या है।
या still not still not aware uh.
right, हाँ, Still not aware.
जी। और नहीं इसी इसी बारे में मैं एक और भी जो मेरा क्वेश्चन था कि जैसे हम वेदों में पढ़ते हैं कि भाई everything is one supreme consciousness Brahman. तो अगर हम सब कुछ एक मानते हैं तो why is it कि हमारे ट्रेडिशन में, हमारे कल्चर में इतने सारे देवी देवता हमने रखे हुए हैं किसी भी कार्य के लिए? मीन्स कि अगर किसी को पढ़ाई में अच्छा है तो सरस्वती जी की पूजा करें, अगर किसी को कोई शुभ कार्य करना है तो गणेश जी की पूजा करें, बल के लिए हनुमान जी की पूजा करें। तो अगर ऐसा ही है कि everything is one, one supreme consciousness जो कि इस पूरे वर्ल्ड को चला रही है, so why do we have to go through all the different levels? Why can't we just say कि yeah there is only one that we have to pray to?
One का मतलब क्या है? क्योंकि वेदांत में कभी भी ये नहीं कहते वन, ये वर्ड कहीं भी यूज नहीं होता है।
Hmm.
वहां पे जो वर्ड यूज होता है that is अद्वैत।
Hmm.
मतलब क्या?
अद्वैत, हाँ, नॉन ड्यूअल।
दो नहीं है, नॉन डुअल। उसका मतलब क्या है?
हम्म, नॉन ड्यूअल।
दो नहीं है।
हम्म।
वो ये नहीं कहते एक है।
एक ही। अच्छा, मतलब दो नहीं है।
क्यों? वो ये कहते हैं कि हाँ, वो कहते हैं दो नहीं है, वो ये नहीं कहते कि एक ही है।
हाँ। हम्म।
ध्यान से समझना, दोनों में बड़ा फर्क है।
ओके, ओके।
बिकॉज ये जो ऋषि मुनि है ना, जिन्होंने ये वेदांत के जो मंत्र हैं, जो एक्चुअल में जो डीप में गए हैं, इतना सोच समझ करके एक एक वर्ड को लिखा है जिसकी कोई हद नहीं है। मतलब हम लोग तो जल्दी में कुछ भी बोल देते हैं, कुछ भी कर देते हैं।
हम्म।
वो लोग एक एक वर्ड के पीछे इतना डीप में गए हैं, इसीलिए उन्होंने बोला अद्वैत, यानी क्या दो नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो क्या है? क्या एक है? उन्होंने तो नहीं कहा कि एक है, ये तो हम खुद अज्यूम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
एक है तो ये दुनिया में इतना सब कुछ कैसे दिख रहा है? जैसे आपने क्वेश्चन पूछा कि इतने सारे देवी देवता क्यों, तो वो क्या कह रहे हैं, दो नहीं है।
हम्म।
मतलब क्या कि एक स्टैंड पॉइंट से देखोगे तो एक है, दूसरे स्टैंड पॉइंट से देखोगे तो इन्फिनिट है।
हम्म। ओके।
यानी from the stand point of the forms there are infinite number of forms, from the stand point of the substance there is only one substance.
Okay.
जैसे मिट्टी है, मिट्टी के बहुत सारे तरह तरह के हमने चीजें बना ली, बर्तन बना लिया, ये बना लिया, वो बना लिया, वो बना लिया, बहुत कुछ बना लिया।
बर्तन बना देते हैं। हम्म। हम्म।
तो वो क्या कह रहे हैं कि एक नहीं है क्योंकि बहुत सारे बर्तन हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हम ये नहीं कह सकते कि एक ही है, नहीं तो आदमी सामने से यही कहेगा ये एक कहाँ है, ये तो बहुत सारे हैं।
हाँ जी, जी।
वो क्या कह रहे हैं, दो नहीं है। क्या आप इन दो को अलग अलग समझ रहे हो? दो नहीं है, यानी मिट्टी का बर्तन और मिट्टी दो नहीं है, एक ही है। उस स्टैंड पॉइंट से अगर आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि मिट्टी एक है, बर्तन अनेक है। मिट्टी एक है, बर्तन अनेक है।
हम्म।
तो अगर हम इस बात को बारीकी से समझ गए हैं तो परमात्मा एक है, यानी हर फॉर्म में परमात्मा ही है।
हम्म।
तो अब किसी भी फॉर्म की पूजा करो ना, पहाड़ में भी परमात्मा है, धरती में भी परमात्मा है, जल में भी परमात्मा है, अग्नि में भी परमात्मा है, वायु में भी परमात्मा है, आकाश में भी परमात्मा है।
हम्म।
जो कुछ है वो सब कुछ ही परमात्मा है।
तो कहीं भी पूजा करो, किसी की भी करो, कैसे भी करो, फिर चाहे आप गणेश जी की करो, चाहे भगवान शिव की करो, चाहे देवी की करो, चाहे देवता की करो। आप समझ रहे हैं?
जी। <laughs> हाँ जी, मगर ऐसे मतलब लोगों
This is the height of knowledge. हाँ, this is the pinnacle of knowledge, क्योंकि किसी को नहीं छोड़ा है हमारे इसमें।
म हाँ, क्योंकि हम लोगों के ऐसा लगता है ना कि हमारे वाले बेटर हैं, आपके वाले कम हैं। सो डू यू थिंक कि अगर कोई वेदांता के थ्रू जाता है या पढ़ता समझता है, डू यू थिंक कि उसकी वो जो भ्रांति है वो खत्म हो सकती है? Do you think that can be हेल्पफुल?
पूरी तरह से, पूरी तरह से खत्म हो सकती है। और ये भी एक गलतफहमी है, लोग क्या समझते हैं वेदांता को स्टडी करने के बाद में हम बिल्कुल ही नॉन रिलीजियस हो जाएंगे, जबकि ऐसा नहीं है।
हाँ जी, ये भी एक ये भी एक बात आती है बीच में।
जबकि ऐसा नहीं है। बेसिकली आप ध्यान से समझना इसके स्टेप्स क्या है टू अंडरस्टैंड योरसेल्फ।
हुँ।
इसका पहला स्टेप है वैराग्य। वैराग्य कब आता है? तब नहीं जब आपने कुछ अचीव ही नहीं किया और आपने छोड़ दिया।
हुँ, हुँ।
जब जो भी पाने लायक है इस धरती पे, इस दुनिया में, वो सब आपने पा लिया, पा करके देख लिया, एक्सपीरियंस करके देख लिया और फिर छोड़ दिया।
हुँ।
जिसने पाया ही नहीं उसके अंदर तो क्रेविंग है, वो कैसे छोड़ सकता है?
हाँ जी, बिल्कुल।
वो तो बाहर बाहर से दिखाएगा कि मैंने छोड़ दिया है, अंदर से तो छूटा ही नहीं, क्रेविंग बनी ही रहेगी मरते दम तक।
क्रेविंग रहेगी कहीं पर। हुँ। हुँ, हुँ।
तो पहला स्टेप क्या है? वैराग्य। वैराग्य कब आता है? जब हम मॉडरेशन में चले जाते हैं,
हाँ जी, जी।
ना एक्सेस में इंडल्ज होते हैं ना पूरी तरह से छोड़ते हैं, बीच में आ गए। इसीलिए पहले के जमाने में जितने भी ऋषि मुनि थे वो सब ज्यादातर गृहस्थ थे, यानी कि उनकी अपनी एक फैमिली थी और वाइफ थी, बच्चे थे।
हुँ। हुँ, हुँ।
आप कोई भी कथा पढ़ लो, पुराण पढ़ लो, उसमें कथाएं आएंगी, एवरीबॉडी वाज लाइक गृहस्थ, राइट?
हाँ जी, सारे सारे ग्रस्त हुँ। फैमिली, हुँ।
हाँ, तो ये जो कॉन्सेप्ट आया ना ब्रह्मचर्य का, ये बहुत बाद में आया है। तो I not go into it कि वो कब आया, कैसे आया, क्या आया, that is a different story all together, अभी हम वहां नहीं जाते।
संन्यासी होने का। हुँ, हुँ। हाँ जी।
बट द पॉइंट इज, जो समझने वाली बात है वो ये है कि जो एक्चुअल में जो वेद और उपनिषद जहां से आए हैं, वो लोग वो थे जो बहुत ही सिंपल लाइफ जीते थे।
हाँ जी।
सिंपल मतलब क्या, एक छोटी सी कुटिया है, पास में नदी बह रही है, एक छोटा सा आश्रम है, पेड़ के नीचे कुछ शिष्य बैठे हैं, उनको सिखा रहे हैं, कर रहे हैं।
हुँ।
इस तरह से ये बहुत simple life, a moderate life, nothing in excess.
सिंपल लाइफ सिंपल लाइफ. hmm.
ऐसा नहीं है कि बैठ करके तपस्या कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो, ऐसा नहीं है। तो अब ध्यान से समझना, तो ये सब जो आए हैं मंत्र, वो आए हैं through moderation, through living a balance life.
hmm.
क्योंकि एक मॉडरेट जो माइंड होता है ना, वो एलिजिबल हो जाता है आगे नेक्स्ट स्टेप पे जाने के लिए, यानी उसके अंदर वैराग्य जागने लग जाता है।
हुँ।
अब नेक्स्ट स्टेप जो आता है दैट इज उपासना, दैट इज भक्ति।
बिना उपासना के, बिना भक्ति के, मतलब दिल में जब तक ये नहीं होगा ना, अंदर से एक चीख नहीं निकलेगी कि हे भगवान मेरी मदद करो, मुझे बताओ कि सही रास्ता क्या है, सही क्या है, गलत क्या है, तब तक वो आदमी ढोंगी पाखंडी बन करके बाहर से दिखाता रहेगा कि मेरे को ये पता है वो पता है, बट अंदर से एक्चुअल में उसके दिल में वो चाह पैदा ही नहीं हुई है जानने की कि भगवान क्या है।
हुँ, हुँ।
और वो कब पैदा होती है? जब आदमी अपनी मोर्टेलिटी को देख लेता है, उसको समझ आ जाता है कि ये कुछ भी नहीं है, this is very very fragile, कल एक बीमारी होनी है, पता भी नहीं लगेगा कहाँ गए, हुआ करता था।
हुँ। ट्रू।
तो कहने का मतलब है जब वो इंसान अपनी फ्रेजिलिटी को देख लेता है तो उसकी ईगो शैटर हो जाती है, तो टूट जाता है पूरी तरह से।
<chuckles> हुँ।
फिर वो भगवान के पास जाता है। भगवान मतलब क्या, कहीं भी किसी भी जगह पे जाकर के बैठ जाता है और हार मान जाता है और कहता है कि भगवान मुझे नहीं पता कि क्या रास्ता है, आप बताओ। फिर जा करके उसको जवाब मिलने लगते हैं, फिर जा करके वो स्टडी करता है Vedas को, उपनिषद्स को।
सरेंडर। हुँ। हुँ।
Now he is eligible to understand. और फिर जब वो समझ लेता है तब उसके अंदर जो लव और कंपैशन है वो बढ़ जाता है, कम नहीं होता है। भक्ति और बढ़ जाती है, भजन उसको और अच्छे लगने लग जाते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल भगवान शिव, अगर उनको आप ध्यान से देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, तो वो बेसिकली क्या है, उनको आप कह सकते हैं कि उनको अगर आप बारीकी से ऑब्जर्व करेंगे ना तो आपको वहां पर बहुत सारे सीक्रेट्स रिवील होते हुए दिखेंगे।
हुँ।
भगवान शिव के पीछे भूतों की टोली चलती है, इसका मतलब क्या है? What is भूत? अब आप सिर्फ भगवान शिव को इसलिए पूजा नहीं कर रहे हो क्योंकि आपको कुछ चाहिए, क्योंकि वो तो पहले स्टेप में ही गायब हो गया।
हुँ, हुँ।
वैराग्य का मतलब ही यही है कि कुछ नहीं चाहिए। अगर आपको कुछ चाहिए और फिर आप Vedas को स्टडी कर रहे हो, उपनिषद को स्टडी कर रहे हो, तो वो किसी काम का नहीं है,
हुँ। हाँ, करेक्ट।
राइट?
करेक्ट।
तो अब जब आपको कुछ नहीं चाहिए, जो चाहिए था वो सब मिल चुका है, मतलब आपने अपनी जिंदगी की डोर एक्चुअल में भगवान के हाथ में छोड़ दी है। भगवान मतलब क्या, उसको आप नेचर कहो, यूनिवर्स कहो, प्रकृति कहो, कुछ भी बोलते रहो, कुछ भी, एनीथिंग, राइट?
कुछ भी, हाँ।
इस यूनिवर्स के हाथ में सब छोड़ दिया, सरेंडर कर दिया कि अब तू संभाल ले सब कुछ, तो वो सब संभाल लेता है।
मतलब सुप्रीम पावर को आपने सरेंडर कर हुँ, हुँ, हुँ।
तो अब सवाल उठता है, अब क्या दिखेगा आपको? अब जब आप भगवान विष्णु को देखेंगे, ब्रह्मा को देखेंगे, भगवान शिव को देखेंगे, तो आपको कुछ ऐसा नजर आएगा जो और लोगों को नजर नहीं आता है।
हुँ।
जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल बताया कि भगवान शिव के पीछे भूतों की टोली चलती है, तो इसका मतलब क्या हुआ?
हुँ। हुँ, हुँ।
ध्यान से समझना, भूत मतलब क्या?
हाँ जी।
पास्ट, मेमोरी, उसी पास्ट के बेस पे फ्यूचर क्रिएट होता है, जिसको काल बोलते हैं, समय बोलते हैं।
पास्ट। हुँ।
तो ये भूत यानी कि पास्ट और फ्यूचर भगवान शिव के ऊपर नहीं है, सर पर नहीं है, क्योंकि सर से तो गंगा बह रही है। भगवान शिव मतलब क्या? वो जो आत्मज्ञानी है,
हुँ।
जो खुद को जानते हैं, तो भूतों की टोली उनके पीछे है, माइंड उनके पीछे है,
हुँ, हुँ। हुँ।
राइट? थॉट्स उनके पीछे है, फीलिंग्स उनके पीछे है, इमोशंस उनके पीछे है, उनके ऊपर हावी नहीं है।
हाँ जी।
बट लोगों के केस में क्या है, भूत उनके सर पे चढ़ा हुआ है।
हम्म।
राग द्वेष ये सब क्या है?
<chuckles>
भूत है। तो उनके ऊपर भूत चढ़ जाता है, तो लोगों के सर पे भूत चढ़ा हुआ है, बट भगवान शिव के पीछे भूत है।
हुँ।
इस पूरी दुनिया को उन्होंने जला दिया है, उससे क्या बनता है?
<chuckles>
राख। उस राख को बॉडी पे लगा दिया है।
हुँ।
मतलब जो एसेंस ऑफ दिस यूनिवर्स है उसको वो जानते हैं।
हुँ।
उनके सर से गंगा जी बह रही है, जिसमें जा करके आपके सारे पाप धुल जाते हैं।
हुँ।
क्या है वो गंगा?
ज्ञान।
कहाँ है वो गंगा? नहीं, नॉट ज्ञान, द साउंड ऑफ साइलेंस।
ओह! ओके। बहुत गहरी बात है ये, बहुत ही मतलब अ, बहुत थॉटफुल, वेरी थॉट
बहुत गहरी बात है। हम्म, जो हमारे जो चक्र होते हैं ना, उसमें सबसे ऊपर जो चक्र होता है दैट इज सहस्रार।
हाँ जी।
तो वहीं से हम पूरे यूनिवर्स से जुड़ जाते हैं।
सहस्रार, हाँ जी। हुँ।
तो उनके अंदर से ये गंगा बह रही है। क्योंकि कभी आप बारीकी से बैठ करके साउंड ऑफ साइलेंस को ऑब्जर्व करोगे तो वो हमारे अंदर भी है और बाहर भी है। इस तरह से जब आप देखते रहते हो, उनकी जो तीसरी आँख है, तीसरी आँख मतलब क्या है? दो आँखें जो बाहर देखती है, एक तीसरी आँख है जो अंदर देख लेती है।
हुँ।
वो अंदर किसको देख रही है?
हुँ।
वो साउंड ऑफ साइलेंस को देख रही है।
ट्रू।
साउंड ऑफ साइलेंस मतलब क्या? ये सब जो पार्टिकल्स आपको दिख रहे हैं, ये एक्चुअल में पार्टिकल्स जैसे दिखते हैं, these are all just vibrations, energy vibrating at different frequencies. तो इन सबकी रियलिटी क्या है?
हुँ।
These are all just waves. और ये सब वेव्स किसके ऊपर टिकी हुई है?
हुँ।
इन सबका अधिष्ठान क्या है? यानी ये सब वेव्स, यानी जो भी पार्टिकल है, ये पूरा यूनिवर्स है, ये पूरी दुनिया है जो आपको दिखती है, सुनाई देती है, फील होती है, ये सब किस पे टिकी हुई है?
हुँ, हुँ।
ये सब वेव्स है। ये वेव्स टिकी हुई है साउंड ऑफ साइलेंस के ऊपर। That is the ground for all of this.
हुँ।
तो इस तरह से जब आप देखते हैं तो वही गंगा जी जो उनके सर से निकली, और वो आपने विष्णु भगवान को देखा होगा कि जब वो बैठे हैं तो चारों तरफ पानी ही पानी है।
बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी। हाँ, करेक्ट, करेक्ट।
तो ये बहुत गहरी बात है जिसको समझाया जा रहा है, बहुत गहरी।
बहुत, बहुत, बहुत प्यारे तरीके से आपने समझाया, beautiful. It couldn't have been better than this. अब तो जब भी मैं शिव जी की फोटो देखूँगा, I I will have this thing in my mind all the time.
Right,
Very, very nice.
yeah,
आप तभी मैंने बोला ना, आपका जो, जो क्लैरिटी ऑफ थॉट है ना, to, to explain things is so beautiful कि जिसको ना भी समझ में आ रहा हो ना, उसको भी समझ में आ जाएगा।
thank you so much. I hope you got all the answers, जो भी आपके क्वेश्चंस थे।
तो ये हाँ जी, बिल्कुल, बिल्कुल। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे जिनका आंसर मिलना न-, इतना आसान नहीं था, because there is nobody you can actually you know talk to about all these things.
हो गया।
Not many people are interested as you know. जबकि मुझे ऐसा लगता है कि वेदों की स्टडीज बहुत से मतलब इवन यंगस्टर्स को भी करनी चाहिए। I know it sounds boring, but क्योंकि आजकल ऑडियोज हैं, वीडियोज हैं, तो जैसे आपने जो अष्टवक्र गीता के ऊपर जो वीडियोज बनाए, you made it very interesting, you know. So इस तरह बनाने वाले there are not many people I would say, because the way you explain is so close to heart, मतलब a person can easily understand.
समझ रहे हैं? आपका जो कनेक्शन है ना, लेवल ऑफ कनेक्शन जो पीपल के साथ है, because I have many people around me who really get inspired by what you what you tell, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो मतलब रिलेशन है, चाहे फिर वो काम है, चाहे फिर वो स्पिरिचुअलिटी है, सो मेनी थिंग्स।
Great. Hmm.
तो आपका एक बहुत बड़ा वो है, योगदान है, आई वुड से। सो मैं आपको बहुत बहुत थैंक्स बोलना चाहती हूँ and I think I couldn't have got a better better understanding of this this topic than this.
Thank you, thank you so much, and it was a pleasure talking to you. Thank you ji.
Thank you so much.
Most welcome ji. Thanks, bye.